हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं राहुल कुमार। BSSC second inter level का जो हाल फिलहाल में कमीशन ने नोटिफिकेशन आउट किया है, जिस जिससे बहुत सारे लोग बहुत परेशान हो गए, ठीक है, जिसमें कि ये बोला जा रहा है कि बहुत ऐसे लोग हैं जिन्होंने कंप्लेन किया है कि उन लोगों ने जो परीक्षा शुल्क दिया था, आवेदन शुल्क दिया था, वो रिटर्न हो गया है, तो इसके लिए उनको एक मौका दिया जाए जिससे कि वो फिर से वो आवेदन शुल्क दे दे, ठीक है, फॉर्म का फी दे दे। तो इसके लिए तो बीएसएससी ने एक नोटिफिकेशन जारी कर ही दिया, ठीक है, लेकिन उसमें कुछ गलती किया है बीएसएससी ने, जिससे कि बहुत सारे लोगों का परेशानी हो रहा है। और एक और गलती, नया गलती मेरे को आज पता चला, क्योंकि कुछ लोगों ने बताया कि क्या करे ऐसे में, ठीक है, तो वो आपको बताएंगे। वीडियो में अंत तक बने रहना। नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम के रिगार्डिंग आपको कुछ भी जानकारी चाहिए तो मेरे को आप क्या कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो या मेरे टेलीग्राम पे जाके मैसेज कर सकते हो, ठीक है। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक जो नया पता चला है हम लोगों को कि प्रॉब्लम हो रहा है, वो बताते हैं आपको, ठीक है। सबसे पहले तो ये बोला जा रहा है कि जो भी payment हुआ जाए होगा वो ड्राफ्ट के थ्रू होगा, ठीक है। ड्राफ्ट आप बैंक में या पोस्ट ऑफिस में जाके खरीद सकते हो, तो आपको मिल जाएगा। ड्राफ्ट किसके नाम से बनाना है वो उस नोटिफिकेशन में दिया हुआ है, ठीक है। बिहार कर्मचारी चयन आयोग के रिगार्डिंग बनाना है, उसमें नाम दिया हुआ है, तो उस, वो तो आप कर लोगे, लेकिन आप जब ये ड्राफ्ट जमा करने जाओगे तो कैसे पता चलेगा कि वो आपका ही है, ठीक है, वो कैसे पता चलेगा, क्योंकि नाम से तो आप बता नहीं सकते, नाम तो आपके नाम का बहुत ढेर सारा आदमी होगा, ठीक है। और ऐसा कुछ नोटिफिकेशन में वो दिया नहीं है कि ये ये चीज़ मेंशन करना है आपको, ठीक है, ड्राफ्ट में या और कहीं पे, ताकि वो आप हो, ठीक है, वो पता चले बीएसएससी को, ये भी नहीं बताया है। तो हम लोग payment कैसे करेंगे, क्या करेंगे, इस पे भी बहुत सारा सवाल उठता है। और एक जो स्टार्टिंग से ही बोलते आए हैं कि बीएसएससी ने कुछ तो गलती बहुत भयानक कर दिया है, मेरे हिसाब से उसके दिमाग में, बीएसएससी के दिमाग में एग्जाम को लेट करना है, या फिर वो सोच रहा है कि कम से कम कुछ विद्यार्थी दो एक दो बार और payment कर दे तो उनको फायदा हो जाए। क्योंकि देखो, कंफ्यूजन वाला बात बोला है कि कुछ लोगों का payment रिटर्न हो गया, उनको भी पता है कि मोस्टली बिहार का आदमी खुद से फॉर्म फिल करता नहीं है, दूसरे के थ्रू या साइबर कैफे के थ्रू करवाता है। और तो मेनली हम लोगों को देखो, बहुत ऐसे लोग हैं जो कि उतना ध्यान नहीं करते हैं, फॉर्म फिल हो गया, अब payment लौटा कि नहीं लौटा, क्या हुआ है नहीं हुआ, उतना भी हम लोग ध्यान नहीं करते। हम लोगों को लगता है कि साइबर कैफे वाले ने जो फॉर्म फिल कर दिया वही सही है। इस वजह से स्टार्टिंग में बहुत सारे लोगों ने बहुत लोगों का उल्टा पुल्टा साइबर कैफे वाले में ने फॉर्म फिल कर दिया था, किसी के नाम पे किसका डाल दिया फोटो, किसी का डॉक्यूमेंट किस में डाल दिया, तो ये सब गलती क्या है। लेकिन अभी फिर वही गलती हो रहा है कि आप आपने जो फॉर्म फिल किया है, ठीक है, उसका आपने जो payment किया है, क्या वो payment रिटर्न हुआ है कि नहीं है, वो एक्चुअल में आपको पता चल नहीं रहा, ठीक है। और कोई भी साइबर कैफे वाले मेरे हिसाब से नहीं बताएगा, तो ये हम लोग हमेशा संशय में रहेंगे कि क्या मेरा payment तो रिटर्न हुआ है कि नहीं। तो इस वजह से होगा क्या कि हम लोग दोबारा payment कर देंगे और दोबारा payment कर देंगे, और आपको लगता है बीस लाख लोग में अगर दस हज़ार लोग भी दोबारा payment कर दिया तो सोचो पाँच पाँच सौ के हिसाब से कितना एक्स्ट्रा payment हो गया, हो जाएगा बीएसएससी को। तो इस वजह से मेरे को लगता है बीएसएससी ने लिस्ट आउट नहीं किया। नहीं तो जो जो लोगों का फॉर्म गलती फिल हुआ था या कुछ उसमें त्रुटि था या कुछ उसमें बच गया था तो वो सारे लोगों का सोचो वो आ, क्या कहता है सॉर्ट आउट कर लिया कि बाईस हज़ार लोग इतने हैं जिसका अभी भी कुछ ऐसा ऐसा गलती हुआ है और आप फिर से ठीक कर लो। लेकिन उसने ये सॉर्ट आउट नहीं कर पाया कि इतने लोगों ने payment नहीं किया है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, मेरे को लगता है कि ये जानबूझ के एग्ज़ाम को और आगे ढकेलने के चक्कर में कि एक बार फिर से परेशान हो लड़का लोग, फिर लेटर लिखे कि हाँ हम लोगों को पता नहीं चल रहा कि किसका किसका payment हुआ है नहीं हुआ है, इसलिए उसके लिए लिस्ट निकाल दो, ठीक है। तो मेरे को लगता है कि कुछ दिनों में लिस्ट निकालेगा और नहीं भी निकाल सकता है, मतलब दोनों हो सकता है, क्योंकि अगर कुछ लोग लेटर नहीं लिखेंगे, मान लो कोई लेटर लिखेगा ही नहीं तो वो लिस्ट क्यों निकालेगा कि इतने लोगों ने payment नहीं किया। अगर बहुत सारे लोगों लोग लेटर लिख देंगे तो हो सकता है वो लिस्ट निकाल दे, ठीक है। और अगर वो लिस्ट निकाल देगा तो हम लोगों को बहुत आसान हो जाएगा, क्योंकि एक्चुअल में सच में किसी को नहीं पता। एक जेन्युइन कैंडिडेट मेरा दोस्त है, वो फ़ोन किया था कि भाई क्या करे, समझ में नहीं आ रहा है कि payment लौटा कि नहीं लौटा, साइबर कैफे के थ्रू फिल किए थे, कहीं लौट गया होगा, वो अगर नहीं बता रहा है तो फिर दिक्कत हो जाएगा। तो ये बात है। और दूसरी बात ये भी बोला जा रहा है कि किस payment अगर हम लोग ड्राफ्ट के थ्रू करेंगे तो कुछ तो देंगे उसमें, तभी तो पता चलेगा कि हाँ अगर मैं राहुल कुमार हूँ तो ड्राफ्ट में कम से कम ये होना चाहिए, मेरा नाम, मेरे पिताजी का नाम, मेरा जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, मेरा डेट ऑफ बर्थ, ये होना चाहिए, ठीक है। नहीं तो ऐसे कैसे हम लोग कुछ भी कर सकते हैं। तो यही बताने के लिए आपके सामने आए हैं, ये वाला प्रॉब्लम है। अगर जिनको लगता है कि उनको payment करना चाहिए, ठीक है, तो आप जो payment करोगे तो ड्राफ्ट के थ्रू तो करोगे ही, तो उसमें आप ड्राफ्ट में अगर नहीं लिखते हो तो एक आवेदन, ठीक है, वो लिखना, ड्राफ्ट के साथ उसको पिनअप कर सकते हो, और उस आवेदन में आपका नाम, रजिस्ट्रेशन, आवेदन मतलब जो आप payment करने जाओगे तो उसके साथ ही वो लगाना है, एक्स्ट्रा कुछ मांगने के लिए आवेदन नहीं बोल रहे लिखने, क्योंकि आप ये भी तो जानना चाहिए बीएसएससी को कि हाँ वो आप ही हैं जिन्होंने जिन्होंने payment किया है। नहीं तो ऐसा ना हो जाए कि आप payment कर दो और उसको भी ना पता चले, फिर से एक नोटिफिकेशन निकाले कि ये ये लोग ने payment किया है लेकिन पता नहीं चल रहा है कि वो, क्योंकि इस नाम से 500 लोग हैं, ठीक है। तो इसलिए अगर आप payment करने जाओगे तो आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, नाम, father name, date of birth, ठीक है, ये जरूर लिखना, तो एक्चुअल में आप ही हो वो पता चलेगा उनको। नहीं तो अगर नॉर्मली अब जैसा वो नोटिफिकेशन में बोला है कि ड्राफ्ट के थ्रू पे, payment करना है और ड्राफ्ट सीधा जो उसका काउंटर है, पूछताछ काउंटर है, वहाँ पे जमा कर देना है, तो ऐसा नहीं करना है। धीरे धीरे जैसे जैसे मेरे को समझ में आ रहा है वो चीज़ आपको बता रहे हैं, ठीक है। और अगर इन्फॉर्मेशन ऐसा लगता है कि हाँ आपके लिए ये ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है, इन्फॉर्मेटिव है, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। और दोस्त लोग हैं अगर आपके और भी दोस्त लोग हैं जो बीएसएससी की तैयारी करते हैं तो उसमें वीडियो जरूर शेयर करना, या शेयर नहीं करते तो उसको ये इन्फॉर्मेशन खुद से भी दे देना, ठीक है, जो भी दोस्त है, क्योंकि ये जानना जरूरी है कि अगर आप ड्राफ्ट के थ्रू payment करोगे तो उसमें आप उसमें नहीं तो उसके साथ एक आवेदन, आवेदन में अपना नाम, अपना registration number, father name, date of birth जरूर डाल देना, ठीक है। अगर सिर्फ नाम डालोगे, क्योंकि ड्राफ्ट में मेरे मेरे हिसाब से सिर्फ जो भी होगा, नाम होगा या कुछ होगा तो सिर्फ़ नाम से, एक ही नाम से बहुत सारे लोग रहते हैं, उसमें तो यूनिक आइडेंटिटी आपका कुछ है नहीं। और एक चीज़ और आवेदन में डाल सकते हो, अपना आधार नंबर डाल सकते हो, ठीक है? या जो भी आप फॉर्म फिल करने टाइम जो भी आपने अपना आइडेंटिटी प्रूफ दिया है, जो भी दिया है, उसका नंबर ज़रूर दे देना। आधार नंबर, पैन नंबर अगर वो भी है तो डाल देना, क्योंकि ऐसा ना हो कि फिर से पेमेंट कर दें और बीएसएससी को पता ही ना चले कि आप ही हो कि कौन है, नहीं है, ठीक है? तो ये बताने के लिए आए थे। और देखो, बहुत सारे लोग बार बार ये क्वेश्चन करते हैं मेरे से कि भैया एग्ज़ाम कब होगा, एग्ज़ाम कब होगा, एग्ज़ाम कब होगा। तो भाई देखो, आप ये बात सोचना छोड़ दो कि एग्ज़ाम कब होगा, बस ये सोचो कि क्या आज के डेट में अगर एग्ज़ाम होता है तो क्या मेरा सिलेक्शन हो जाएगा क्या, ठीक है? अगर हो जाएगा तो बहुत अच्छा है, नहीं होगा तो आप अच्छे से तैयारी करो। और बहुत सारा एग्जाम निकला हुआ है, अगर आप ग्रेजुएशन पास हो तो एसएससी सीजीएल का एग्जाम निकला हुआ है सत्रह से अठारह हज़ार, वो भी बढ़ के बीस बाईस हज़ार होगा। फिर एमटीएस का फॉर्म निकला हुआ है, बिहार पुलिस का निकलने वाला है, अभी रेलवे का दस से दस से ग्यारह हज़ार फॉर्म वैकेंसी निकला है, और आप उसमें और भी बढ़ेगा, मतलब लगभग दस हज़ार के लगभग और बढ़ेगा, पंद्रह सोलह सत्रह अठारह हज़ार रेलवे में भी वैकेंसी जाएगा। इसलिए तैयारी अच्छे से कर लो, ठीक है? मौका फिर नहीं मिलेगा इतना अच्छा कि बहुत सारा एग्जाम है, इतना अच्छा मौका नहीं मिल, मिलेगा। और देखो अभी ये तो निकला है, फिर मेरे को लगता है ग्रुप डी का भी, रेलवे ग्रुप डी का भी कुछ ही दिनों में निकलने ही वाला है, मतलब दो चार पाँच महीने में बहुत ढेर सारा एग्जाम निकल जाएगा और आप परेशान हो जाओगे कि इसको पढ़े कि उसको, इसको पढ़े कि इसको दे कि उसको दे, ठीक है? और देखो कोई भी पोस्ट हो, कभी उसको कम समझ के ज्वाइन मत करना, ठीक है? क्योंकि अगर आप ग्रुप डी, जैसे मेरा बहुत सारा दोस्त दोस्त ग्रुप डी ज्वाइन किया, अभी पाँच साल में एसएम बन गया, तीन साल में सीसीटीसी, मतलब जो टिकट के बारे में आप देखते हो, जो टिक, टिकट काटता है, टिकट कलेक्ट करता है, यानी कि टीसी जिसको हम लोग बोलते हैं, टीटी जिसको बोलते हैं, उसका भी, वो भी तीन साल में बन जाता है आदमी, ठीक है? इसलिए सोचना नहीं है, अगर आप में टैलेंट है तो आप डिपार्टमेंटल एग्जाम देके बहुत आगे हो जाओगे। और कोई अगर आपको बोलता है कि ये ग्रुप डी है, ये मत भरो वो मत भरो, तो वैसा कुछ भी नहीं, ये सब कुछ बस अपना बेरोजगारी पहले स्टार्टिंग फेज में बेरोजगारी दूर करना है, जो सामने मिल रहा है ज्वाइन कर लेना, बाकी बात बाद में देखा जाएगा, ठीक है? और सैलरी सब में अच्छा खासा है, ऐसा नहीं कि बहुत कम है, और डिपार्टमेंटल होके बहुत आगे हम बढ़ सकते हैं, ठीक है? और एक चीज़, जैसे कि रेलवे का जो एग्ज़ाम है और बीएसएससी का, जैसे मेरा बहुत सारा व्यूअर बीएसएससी का है तो उसको हम कम बता दे रहे हैं, इसलिए कि आपको तैयारी में फ़ायदा मिले, एक साथ दोनों का तैयारी हो। रेलवे का जो एग्ज़ाम है उसमें और बीएसएससी में फ़र्क है सिर्फ रीजनिंग का। बीएसएससी में थोड़ा ईजी रीजनिंग आएगा और रेलवे में थोड़ा हार्ड रीजनिंग रहेगा। तो आपको एक बार रेलवे का भी रीजनिंग देखना चाहिए। तो प्रीवियस ईयर किरण का ही आता है रेलवे का पूछा हुआ क्वेश्चन का चैप्टर वाइज, वो बना लेना, ठीक है? तो आपको बहुत फायदा होगा। अभी आपके पास टाइम भी है, वो भी बनाना आप स्टार्ट कर दो तो बहुत फायदा होगा। दूसरा चीज, जो जीके उधर पूछ रहा है वो जीके आप इसमें पूछोगे तो लगभग जीके का तो कहानी सेम ही रहेगा, मैथ का भी जो लेवल इधर है वो लेवल उधर रहेगा, ठीक है? बस रीजनिंग आप एक बार अच्छे से कवर अप कर लोगे, क्योंकि टोटल हंड्रेड क्वेश्चन रहेगा, ठीक है? तीस रीजनिंग, तीस मैथ और चालीस जीके इस तरह से रहता है, ठीक है? तो रीजनिंग भी एक अच्छा फैक्टर होता है और लगभग सौ में पचास, पचपन, साठ, पैंसठ इसी तरह से कटअप जाता है, इससे ज़्यादा कटअप नहीं जाता। हाँ, कहीं कहीं जैसे जहाँ पे बहुत कम सीट रहेगा तो वहाँ सत्तर, पचहत्तर इस तरह से कटअप जाता है, नहीं तो साठ पैंसठ इस तरह से कटअप जाता है। अगर आपका रीजनिंग मजबूत है, तीस में से पच्चीस रीजनिंग में ले आए, फिर उधर अगर आप जीके जो चालीस नंबर का है उसमें बीस पच्चीस ले आए तो पैंतीस पच्चीस और पच्चीस पचास हो जाएगा। फिर इधर दस पंद्रह मैथ बना लिया तो आपका स्कोर हो जाएगा, सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए आप उसी तरह से पढ़ो ताकि आपका बीएसएससी का भी तैयारी हो जाए और रेलवे का भी तैयारी हो जाए। एक्स्ट्रा तैयारी करने की कोई भी जरूरत नहीं है, ठीक है। अब एक बात और बताते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे पूछते हैं मेरे से, भैया अभी पुलिस का एग्जाम है तो उसकी तैयारी करे कि बीएसएससी का करे कि रेलवे का करे। देखो इस तरह से पढ़ना है कि एक तैयारी करें और सारा एग्जाम अपना कवर अप हो जाए। अभी अभी अगर मान लो बिहार पुलिस का हाल फिलहाल में एग्जाम है आपका, ठीक है, तो एकदम बहुत अच्छे तरीके से आप जीके को ही पढ़ो, मैथ्स थोड़ा, मैथ्स को आधा घंटा दो, थोड़ा सा रीजनिंग के लिए टाइम दो, और आपको थोड़ा सा टाइम मिलता है तो पंद्रह बीस मिनट हिंदी का टाइम दे दो, ठीक है। उसी तरह फिर आप अगर कोई हमसे पूछेगा कि बीएसएससी का भी एग्जाम है और रेलवे का भी एग्जाम है, तो आपको वही बताएं कि रेलवे का रीजनिंग थोड़ा टफ होता है बीएसएससी से, तो थोड़ा रेलवे के रीजनिंग को भी इसे देखते जाओ। जब तो रेलवे का रीजनिंग अगर आप बना लोगे तो बीएसएससी का रीजनिंग आराम से बन जाएगा, ठीक है। तो तैयारी ऐसा करना है कि सिलेक्शन दोनों तरफ से हो जाए, ठीक है। बाकी बात आपको इसी तरह सब कुछ बताते रहेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, धीरे धीरे वीडियो आते रहेगा। और अभी कोशिश कर रहे हैं कि पॉलिटी का जो लूसेंट का बुक है अपने पास, उससे क्या क्वेश्चन पूछता है, थोड़ा थोड़ा एक दो एक दो पेज का रोज कुछ ना कुछ क्वेश्चन लेंगे और आपके सामने ऐसे ही वीडियो पे बोलेंगे और याद कैसे करना चाहिए वो आपको बताएंगे, अगर आप लोग इससे सहमत होगे तो, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और भी कुछ आपको पूछना है किसी चीज़ के रिगार्डिंग, एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग, या आपको लगता है कि स्कोर नहीं बढ़ रहा मेरा, या फिर आपको लगता है कि कैसे पढ़े नहीं पढ़े, कुछ समझ में नहीं आ रहा और आप थोड़ा हताश हो रहे हो, तो मेरे को कमेंट करो, विश्वास दिलाते हैं कि इतना तो बता देंगे कि आप अच्छे कर जाओगे, ठीक है। चलो बाय।